तो हेलो गाइस आपका स्वागत है मारे यूटूब चैनल टेक्निकल दूबे किस नए वीडियो में तो दोस्तों फानिली आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो को बीना स्कीप ये पूरा लास्ट तक देखते रहेगा तो चलिए दोस्तों में टाइम व क्योंकि यहां पर होता क्या है कि फेस्बुक पर आपकी प्रोफाइल पर बहुत बार आप देखते होंगे कई सारे लोगों के भी पोस्ट आपके प्रोफाइल पर देखते हैं आपके फेस्बुक प्रोफाइल पर कई लोगों के पोस्ट आपके फ्रेंड के पोस्ट जो नीचे की तरफ हमारा फोटो नहीं दिखोगा, बल्कि, जितने मारे फ्रेंड होगे जिन्षोंन की अमने टेगा था, जिनूने हमारे टाइम लाइन पर यहांपर पोस्ट कि woll था, उनके पोस्ट और फोटो यहांपर दिखाई देते हैं. वैसे में जो परसॉन आता है कि हमारी फोटो देखने के लिए उसे हमारी फोटो नहीं मिल पाती है तो यहां पर आज की पहली सेटिंग में हम यहीं जानेंगे कि आप इसे किस तरह से कस्टुमाइज कर सकते हो अगर आप यहां पर इस प्राइबेसी को चेंज कर दो तो कोई भी परसन आपके प्रोफाइल प प्राइबेसी को टाइम लाइन प्राइबेसी को चेंज करने के लिए आपको सिंपल अपने फेस्बूक अप्लिकेशन को सबसे पहले ओपन कर लेना है तो यहां पर जैसे आपका फेस्बूक का अप्लिकेशन यहां पर ओपन हो जाना है फेस्बूक के आप में तो जैसे आप यहां पर जाते हो तो नीचे आपको आ जाना है और यहां पर आपको एक उप्सन दिखेगा जहां पर लिखा है सेटिंग और प्राइवेसी तो सिंपल आपको इसी सेटिंग और प्राइवेसी पर क्लिक कर देना है और आपके पास तुसी तरह के इंटरफेस आएंगे फिर आपके पास ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो सबसे पहले वाले उप्सन को बंद करना है जहाँ पर लिखा है हूँ करें पोस्ट ऑन यूर टाइम लाइन तो सिंपल आपके मोबाइल में पब्ली के फ्रेंड होगा तो आपको सिंपल उनली मी कर देना है इस तरह से उसके बार आपको नीचे एक बार फिर आना है फिर यहां पर आपको टैगिंग का उप्सन देखेगा तो उसके नीचे आपको रिव्यू का एक उप्सन देख जाएगा तो सिंपल आपको इनमें दोनों को आउन कर देना है यहां पर जो सबसे पहला आपको देखर है रिव् तरह न स्टिक कि तरफ दूसरे पॉइंट की तरफ तो यहां पर मारा दूसर पॉइंट यह कि आप स्क्राइब करते हैंगे जो फोटो यहां पर मूव करती रहती है जिन है अगर आप मोगाइल को आप ऐसा वाईसा किसी भी साइट पर हिलाओड लाओगे कि जैसे आप हमने मोबाइल को इधर उधर करोगे तो इस तरह का फोटो आपकी तरह से पोस्ट कर सकते हो फेस्बूक पर इस पर मैंने पहले से एक वीडियो बना रखी है तो अगर आपको देखना है तो नीचे डिस्कुप्शन में मैं लिंक दे दूंगा तो उससे आप करते हैं यहां आप आ抖ो जाशन के बारे में बताऊंगा जाए इससे आपira лай रहते हैं जिनको इन्गलिस में और पोस्ट किया हो सब्सक्राइब करने के लिए और अगर आपका पोस्ट हिंदी में कर जाएगा फिर किसी भी लैंग्विज में आप करना चाहो सेटिंग से आप कर सकते हो याझ अपने फेसबूक अफलिकेसन को करना है नुपर की टी लाइन जो दीखती हैं स्यूंपर की टाप्णा और नीचे कि तरफ को हुझ ब्रूब करना है तो सेटिंगं पर को क्लिक करना है अब यहां पर आपको एक option दिखेगा जो की होगा translate post का तो simple आप उस पर क्लिक करोगे तो तीन option आपके सामने आएंगे तो सबसे उपर वाले option पर आपको क्लिक करना है और आपको एक ऐसी language चूस करना है जिस language में आप किसी भी पोस्ट को convert करना चाते हैं तो अगर मान लीजे कोई English इसका पोस्ट आपको हिंदी में करना है तो आप हिंदी को चूज कर लीजिए इसके बाद अगर कोई भी आपके home पर आपके timeline पर कोई भी इसा अगर पोस्ट आएगा जो इंगलिस में लिखा होगा उसे आप आसानी से convert कर पाओगे हिंदी में तो तुरंत वह convert हो जाएगा एक पीक अप्लोड हुई रहती है एक फोटो अप्लोड हुई रहती है कि आपको पता है कि आप अपने फेस्बुक के प्रोफाइल पर एक वीडियो भी अप्लोड कर सकते हो जी हां दोस्तों आप अपने प्रोफाइल जहां पर आप प्रोफाइल फोटो लगाते हो वहां प पर क्लिक करकर जब आप फोटो को चेंड करते हो तो वहीं पर आपको वीडियो को भी ओप्सन दिखने लगेगा लेकिन यह तभी दिखेगा जब आप फेस्बुक के बड़े वाले अप्लिकेशन को यूज कर रहे होंगे जो कि बड़ा अप्लिकेशन है लाइट फेस्बुक नहीं है और पांच व फेस्बुक पर लाइ Seb फेस्टें और प्रोफाइल फोटो पर एक फ्राइम आप कर सकते हों आपको अपूइट करनी है आप फेस्बूक से ही ये प्रोस्स कर सकते हो आप अपने प्रोफाइल पिक्चर में एक फ्रेम यहाँ पर ऐड़ नेगे आएट क यहां पर आपको प्रोफाइल करने के लिए आपको प्रोफाइल करना है और कैमरे के आइकन पर क्लिक करना है फिर आपको पहले सबसे पहले ही एक अपसंदेखी आएगा जहां पर लिखा होगा पर देखने को मिल जाएंगे और उपर की तरफ, आपको सर्च करने का भी आपको पहई अपसंदेखने को मिल जाएगा फ्रें को नहीं मिलता है अगर आप फ्रें के यूज करते हो तो यहां पर मैं पर डिश्क्रिप्संगर उप्रैंड का लिंक देढ़ सकते हो अगर आप Facebook के बड़े वाले आयप को यूज करते हो तब तो आपको आपको फ्रेम का उपसंद दिख जाएगा अगर आप लाइट को यूज करते हो तो आपको नहीं दिखेगा आपको ब्राउजर में जाकर फ्रेम को लगाना होगा तो उस फ्रेम का लिंक आपको तो आपसे मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक लिए धन्यवाज जैहिंद वन्दे मातरम